Hello everyone and welcome to thegatelectures.com देखे आज से पहले हमने जो वीडियो यूट्यूब पर अप्लोड किये थे for gate and UGCnet वो सभी वीडियो हमने English language के अंदर record किये थे मतलब आपने देखा होगा कि हमने जितने भी subject है UGCnet के अंदर हमने हर एक subject को provide किया है students को जिन्होंने हमारे courses को लिया है और उसके लावा जो courses अभी already ले चुके हैं अब देखे ऐसा होता है कि एक teacher जब पढ़ाता है तो वो अपने experience से सीखता है कि अपनी classroom में coaching में वो बच्चों को पढ़ाता है किस तरह के से उनके साथ interaction होता है अपनी experience के साथ चीजों को सीखता है, improve करता है गलतिया करता है और गलतियों को भी improve करता है उसी तरीगे से जब मैंने video lectures record करना शुरू किया था तो मैंने 2015 के अदर video lectures शुरू किया था record करना I've completed my mtech in 2014 तो 2014 में मैंने अब जब अपनी mtech किया था फिर उसके बाद मैं teaching field में आ गया था लेकिन एक साल के experience के बाद I started recording the lectures So जितने भी lectures, most of the lectures जो भी मैंने record किया है वो 2015 और 16 के year में record किया है उस समय पर I started my teaching career लगबग एक या दो साल का experience रहा होगा उस समय पर तब मैंने अपने teaching career जो है video lectures में start किया था अब ऐसा है कि अब जो teaching है मैं को काफी साल हो गया है पढ़ाते हुए अब आप देख सकते है 2014 से मैं पढ़ा रहा हूं यहां पर तो पिछले चार सालों में मैंने बहुत सारी नए-नए चीजों को सीखा है किस तरीके से lectures को deliver करना चाहिए ऐसे बहुत सारे concepts हैं जो काफी teachers जो हैं अभी भी गलत बढ़ाते हैं मैं किसी का नाम नहीं देना चाहूंगा but just for example purposes gate की field में भी even जो आपके top से top faculties हैं जिसको आप सोचते हैं that they are god in this field but again I experienced in the last four years कि काफी सारे ऐसे concepts हैं कुछ subjects हैं जैसे for example अगर मैंने वो subjects को खुद से go through किया फिर जिस तरह से मैंने अपने teacher से वो subjects को पढ़ा और फिर जब मैंने books को go through किया तो मैंने देखा कि बहुत जादा difference है कुछ concepts के अंदर कि किस तरीके से concept को deliver करना चाहिए और किस तरीके से उसको पढ़ाना चाहिए क्योंकि conceptual mistakes होना हमारे examination के लिए अच्छा नहीं है तो conceptual mistakes काफी lectures काफी teachers के lectures में even though because मैंने भी वहां से पढ़ा है मैंने भी काफी जगे से अपने content को prepare किया था तो obviously मेरी काफी lectures के दर conceptual mistakes है that I know और वो मैंने अपने teaching experience के दोरान इतनी जो पिछले कई सालों से मैंने classroom teaching के पढ़ा रहा हूँ उस experience से मैंने वो सब चीज़ों सीखिये देखें जो classroom experience मैंने लिया है वो specific कुछ groups of students से limited नहीं है I've been teaching all over India मैं इंडिया में इस समय पर लगबग 18 से 19 states के अंदर पढ़ा चुका हूँ I've taken classes in Chhattisgarh, Bhilay, Raipur, UP, even Pune, Maharashtra, then Bangalore इस तरीके से इंडिया के काफी locations पर मैं अल्री classes ले चुका हूँ thousands of students को मैंने train किया in the last four to five years तो उस experience के बाद मुझे एक चीजे मुझे काफी चीजे हैं जो सीखने को मिली है तो एक teacher जो है वो अपने experience से ही सीखता है तो जो मैंने सीखा है वो मैं अब अपने experience से आपको पढ़ाना चाहता हूँ अब जो videos हमने record किया था इसे पहले in 2015-16 पे जो मैंने videos record किये थे for gate as well as for UGC वो सभी videos मैंने English language में record किये थे लेकिन अब time आ गया है कि मैं उन सभी videos को दुबारा से record करूं दुबारा से इसको prepare करूं जहां जहां पर जो content है मैं काफी content को improve कर सकता हूं because I know कि काफी videos तो है मैंने ऐसे record किये कि बस मैं गया I was not even having any time to revise I was not even having any time to go through the content again तो I just turned on the camera और मैंने start कर दिया because time के उसमें पर काफी कमी भी थी तो जो videos मैं already record कर चुका हूं वो 2015-16 के videos थे लेकिन अब जो है मैं उन सभी content को इस साल that is in 2019 मैं पूरे content को for gate and adjacent दोबारा से हम लोग record करेंगे और इस बार सभी lectures हम लोग सिर्फ whiteboard पर record करेंगे कोई भी lectures हम digital pad पर record नहीं करेंगे तो digital pad के जो lectures होंगे mostly वो previous question papers के solutions ही होंगे यानि कि ऐसे चीज़े जहां पर हमें already questions चाहिए प्रिफियर question paper के solutions वो चैज़े हम लोग digital pad पर record करेंगे अदरवाइस जितना भी आपा content है for your exam preparation everything I will be recording on the whiteboard ठेके so this is the first thing and second thing इस साल we are also experimenting with two things number one is we are going to start a live classroom the live online classroom where आप हमारे online classes होंगी जहांपर 20-25 students होंगे that can be on Skype that can be on the different kind of platform जो हमने एक दो प्लाटफोर्म को select किया है तो बहाँ पर ऐसा होगा कि जो students हैं they will be live with us तो हम उनके साथ live interaction कर सकते हैं वो मुझसे live बात कर सकते हैं मैं उनसे live बात कर सकता हूँ live interaction कर सकते हैं वहां से हम लोग content को पढ़ाएंगे एक तो यह एक चीज है जो हम इससा स्टार्ट करना चाहते हैं कि आप अगर सिर्फ recorded video lectures पे आप dependent ना हो अगर आपको recorded video lectures पसंद नहीं है तो उसके अलावा भी आप एक live session हमार साथ live classroom session में आप हमार साथ जूड सकते हैं जहाँ पर हम लोग इस समय जो July examination आने वाला है UGC net एक तो उसको target करके हम लोग live classroom deliver करेंगे और उसके अलावा पर जो next year 2020 का जो आपकी बस gate examination आने वाला है उसको हम target करके वहाँ पर deliver करेंगे और दूसरी चीज़ you can enroll for the Hindi lectures आलसो तो gate और UGC net दोनों के आपकी जो examinations हैं मैं हर एक subject को Hindi में भी record करूँगा और obviously जो content है पहले से updated content होगा जो मैंने पिछले 3-4 सालों में सीखा है जहाँ जहाँ पर lectures के इंदरे मैंने improvement की है तो वो सभी updated content वहाँ पर होगा तो आप चाहें तो उसके लिए वे record enroll कर सकते हैं तो अगर आप enroll करना जाते हैं obviously जो contact numbers है इस video के नीचे आपको हमारे contact numbers मिल जाएंगे आप इस पर call करके और हमारे website को visit करके enroll कर सकते हैं तो हम लोग आज से हम लोग start करें for the lectures जो हम already record कर चुके हैं लेकिन इस बार हम उसको और better तरीके से record करेंगे ज्यादा experience के साथ record करेंगे and I promise you कि इस बार हम लोग ज्यादा better quality के साथ हम उसको record करेंगे जो गलतियां हमने पहले की हैं पिछले दो-तीन सालों में हमने जो जो गलतियां की हैं उन सभी गलतियों से हम लोग सीख रहे हैं और उन सभी गलतियों को दूर करके इस बार हम better और ज्यादा aligned तरीके से आपको lecture deliver करेंगे ठीक है ? So thank you for watching this video and please don't forget to subscribe on the channel और अपनी जो suggestions है आप हमें please comment box में आप दे सकते हैं तो जो suggestion है वो अगर productive हो तो जादा अचा है rather than कि suggestions हमेशा कभी जो suggestions है न वो negative suggestions नहीं होने चाहिए आप किसी की बुराई मत कीजिए आप अगर चाहते हैं कि आपको पता है कि उसके अंदर कमी है तो आप suggestions को हमेशा positive suggestions देजे कि किस तरीके से person अपनी कमी को दूर कर सकते है तो आपकोने suggestions लिए हमें दे सकते हैं in the comment section और let's start